Today we have to start worksheet 8 of unit 7 MONEY. देखिए मनी का वर्कशीट 8 देखते हैं। Question number 1, Nikhil had rupees 9.50 with him. He purchased a chocolate for rupees 6.50. How much money was left with him? देखिए निखिल के पास जो है 9.5 रुपीज था और चॉकलेट खरीद लिया, तो how much money was left. Left word आ गया मीन्स माइनस करना है। ऐसे जनरल भी आप ले सकते हैं। मान लीजिए आपके पास 10 रुपए है और आप जो है दुकान में गए, शॉपकीपर के पास गए और 3 रुपए का मान लीजिए चॉकलेट खरीद लिए, तो कितना पैसा आपके पास बच गया, जनरल आप सोचिए। तो 10 रुपीज था, 3 रुपए का आप चॉकलेट खरीद लिए तो आप तुरंत बता देंगे 7 रुपीज। तो क्या किए आप, सब्ट्रैक्ट किए। तो यही चीज यहाँ भी सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए रुपीज 9.50 ये आपका निखिल के पास है और उसने चॉकलेट खरीदा रुपीज 6.50 का। तो आपको बताया है कैसे लिखते हैं, डॉट के नीचे डॉट, डेसिमल के नीचे डेसिमल कर सकते हैं। फिर 6.50, अब इसको माइनस करिए, इधर से राइट साइड से हमेशा माइनस करते हैं, तो 0 माइनस 0 0, 5 माइनस 5 0, फिर पॉइंट है तो पॉइंट लगाएं, 9 माइनस 6 3, तो रुपीज 3.00 या केवल 3 कह सकते हैं। तो आंसर आप लास्ट में लिख दिया करें, how much money was left with him, तो रुपीज 3.00 या केवल 3 कह सकते हैं, rupees 3.00 left with him, that means Nikhil, left with Nikhil, it is your answer. इस तरह से आप सोचते हैं करना क्या है। वर्ड प्रॉब्लम में मेन यही है कि आप अगर पहचान गए कि क्या करना है तो आपका पूरा पूरा आप नंबर पा सकते हैं, क्योंकि प्लस करना माइनस करना आप जानते हैं, केवल आपको पहचानना है कि इस क्वेश्चन में करना क्या है। Question number 2, Deepa bought rice for rupees 35.50, flour for rupees 52.50 and sugar for rupees 18. How much money did she spend in all? तो कुल कितना मनी उसने खर्च किया, तो यहाँ पे टोटल मनी की बात कर रहा है, means you have to add, ठीक है। तो ऐसे रुपीज 35.50 ये राइस का है, फ्लोर खरीदा 52.50 में और 18 रुपीज में शुगर। तो ध्यान रखिए 18 रुपीज मीन्स 18 पॉइंट पैसे में 0 0, ये ध्यान रखना यही चीज। अगर आप 18 इधर लिख के यही रॉन्ग करते हैं बच्चे, यहाँ पे 18 लिख के ऐड कर देते हैं और रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि 18 रुपीज है मीन्स पैसे में कुछ नहीं है तो 0 0 लगाएंगे, या केवल पैसे होता तो पैसे की तरफ लिखते, इधर 0 0 लगाते, तो ये हो जाएगा आपका रुपीज 18.00। अब ऐड कर ले, तो यहाँ ऐड किए, देखिए ये 0, 5 प्लस 5 10, 0 कैरी 1, ठीक है, 1 कैरी दे दे, 5 और 1 6, 6 और 2 एट और eight eight sixteen six carry one, तो थ्री और वन फोर और फाइव नाइन और one ten, one hundred six rupees, one hundred six point zero zero या only you can say rupees one hundred six. Answer हो गया how much money did she spend in all, तो Deepa spend rupees one hundred six in all. ठीक है, पॉइंट जीरो जीरो भी लगा सकते हैं, नहीं तो केवल हटा सकते हैं क्योंकि जीरो जीरो पैसे हैं। Now let us see question number three. Nakul got rupees fifty as a pocket money from his father. He bought a story book for rupees sixteen point five zero. How much money pocket money is left in his pocket? यहाँ भी देखिए लेफ्ट वर्ड आ गया, तो वही चीज फिफ्टी रुपीज है और सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो का उसने जो है स्टोरी बुक खरीद लिया, तो कितने पैसे बच गए। तो वही चीज चॉकलेट वाला जो एग्जाम्पल दिए थे, मान लीजिए दस रुपए आपको पॉकेट मनी फादर दिए और आप पाँच रुपए का कोई सामान खरीद लिए, तो कितने रुपए आपके पास बचे, तो आप तुरंत बता देंगे कि माइनस करेंगे सर पाँच रुपए बचेंगे। तो वही चीज़ यहाँ भी है, फिफ्टी रुपीज का पॉकेट मनी मिलता है फिफ्टी रुपीज, तो fifty means fifty point zero zero, पैसे में जीरो जीरो ले, और स्टोरी बुक खरीदा वो सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो का, तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो, और अब इसको माइनस कर दें क्योंकि लेफ्ट निकालना है, माइनस करने में जीरो, देखिए यहाँ पे टेन, ये कैरी लिया इससे, इसके पास नहीं है तो ये कैरी लिया इससे, तो ये फाइव था तो ये कैरी दिया तो ये फोर बन गया। अब ये देखिए इसके पास टेन बन गया, कैरी देने से वन जीरो हो गया, ठीक है। अब ये इसको दे दिया तो ये टेन था तो ये नाइन हो गया, अब ये टेन बन गया, तो अब टेन माइनस फाइव आप करेंगे तो फाइव आ जाएगा। यहाँ अब नाइन बचा है, नाइन माइनस सिक्स, पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा लें, नाइन माइनस सिक्स थ्री आ गया, और फोर माइनस वन ये भी थ्री आ गया, तो rupees thirty three point five zero. तो आंसर हो जाएगा how much pocket money left in his pocket, तो rupees thirty three point five zero left in Nakul's pocket. Now let us see question number four. Sonu saw a doll in a shop window. She liked it very much. The doll cost rupees forty, but Sonu has got only rupees thirty six point five zero. How much more money does Sonu need to buy the doll? यहाँ पे देखिए, जैसे आप गए दुकान में और आप उस कोई चीज़ पसंद आ गई, कोई टॉय, आपने पूछा कि शॉपकीपर से कितने का है, शॉपकीपर बताया कि ये जो है ट्वेंटी रुपीज़ का है, और आप फिर देख रहे हैं कि अरे हम तो जो है फिफ्टीन रुपीज़ ही लेकर आए हैं, तो कितना पैसा भी आपको और चाहिए उस डॉल को खरीदने के लिए। तो आप देखेंगे कि ट्वेंटी रुपीज़ का है, फिफ्टीन रुपीज़ लाए हैं, तो पाँच रुपये और हम अगर लेकर आए तो इस डॉल को खरीद सकते हैं। तो आप तुरंत बता पाते हैं। तो लेकिन आप समझे कैसे हुआ, तो आप देखें कि डॉल का जो कॉस्ट है और मेरे पास जो पैसा है उसको माइनस किए तो पता चल गया हमको इतना और पैसा चाहिए। तो वही चीज़ यहाँ भी पूछ रहा है, how more, how much more money does Sonu need to buy the doll. तो that means जो है सब्ट्रैक्ट करना है, जैसे आप जनरल सोचे उसी तरह यहाँ भी वही चीज़ करना है। रुपीज फोर्टी का जो है डॉल है और उसके पास सोनू के पास है rupees thirty six point five zero, तो कितना पैसा और चाहिए उसे, तो माइनस कर लेंगे आप, पता चल जाएगा। तो माइनस करने के लिए देखिए जीरो माइनस जीरो जीरो, यहाँ जीरो में से फाइव माइनस नहीं जाएगा तो ये इससे मांगेगा, ये इससे मांगा, ये फोर था तो ये एक दे दिया तो थ्री हुआ और यहाँ टेन हो गया, टेन अब इसको दे दिया एक तो ये नाइन हो गया और यहाँ पे अब टेन हो गया। तो टेन माइनस फाइव देखिए फाइव, माइनस अच्छे से करेंगे, डॉट के नीचे डॉट या पॉइंट कर रहे हैं तो आप नाइन माइनस सिक्स हो गया थ्री और थ्री माइनस थ्री जीरो, तो rupees three point five zero need to buy the doll. तो आंसर हो गया Sonu needs rupees three point five zero to buy the doll. Doll खरीदने के लिए उसे जो है rupees three point five zero और चाहिए। Now question number five, Rahul has rupees five hundred ninety point five zero, Ramu borrowed rupees two fifty from him, how much money is left with Rahul now. Left word आ गया means you have to subtract. यहाँ पे देखिए रुपीज five hundred ninety point five zero Rahul के पास है और रामू ने उनसे जो है रुपीज टू फिफ्टी बारो कर लिया, कर्ज ले लिया, उधार ले लिया, तो टू फिफ्टी रुपीज माइनस करना है तो टू फिफ्टी रुपीज में लिखेंगे और यहाँ इधर पैसे में जीरो जीरो तो पॉइंट जीरो जीरो लगाएंगे और इसको अब माइनस कर लेंगे। तो zero minus zero zero, five minus zero five, point के नीचे पॉइंट लगाए, zero minus zero zero, nine minus five four और फाइव माइनस टू थ्री आ गया। तो ये आंसर आ गया rupees three forty point five zero. ठीक है, तो answer how much money left with Rahul now, तो rupees three hundred forty point five zero left with Rahul now. Rahul के पास जो है अब rupees three hundred forty point five zero left रह गया, बच गया।